अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आकिब और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल आकिब अहमद। सो आज की इस वीडियो में हम एनएसपी रिलेटेड तीन क्वेरीज का सॉल्यूशन बताने वाले हैं। तो क्या है वो क्वेरीज और कैसे उनको सॉल्व किया जाए। सबसे पहली क्वेरीज है कि अकाउंट वैलिडेशन स्टेटस जो है उसमें सबसे पहले एनए लिख के आ रहा है और दूसरी है account validate account validation status जो है दूसरा उसमें पेंडिंग दिखाया जा रहा है और तीसरा जो है वो है जो पीएफएमएस की तरफ से पेमेंट भेजा जा रहा है। तो किन किन लोगों को पेमेंट फेल हो रहा है या फिर उनका बैंक में डिपॉजिट नहीं हो रहा है, बहुत से अकाउंट क्लोज हो चुके हैं, इस वजह से उनका पेमेंट जो है वो बैंक में डिपॉजिट नहीं होने वाला है। तो इसके रिलेटेड हम आज पूरी वीडियोस में फुल डिटेल्स में बात करने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिएगा। तो यहाँ पर आपके सामने एक पिक्चर नज़र आ रही होंगी जिसमें अकाउंट वैलिडेशन आपको यहाँ पर दिखाते हैं, अकाउंट वैलिडेशन स्टेटस यहाँ पर दिखा रहा है, यहाँ पर एनए शो कर रहा है, यानी नहीं, यानी अब तक आपका account validation status NA show कर रहा है, यानी अब तक स्टार्ट नहीं हुआ है। तो आप अकाउंट अपना अपडेट करा के लीजिए, जो भी आपने अकाउंट दिया था वो वैलिडेशन अब तक स्टार्ट नहीं हुआ है, या तो आपने आपके फादर का दिया है या फिर मदर का अकाउंट इसमें दिया है, क्योंकि एनएसपी के जिसमें जब स्कॉलरशिप अप्लाई करते हैं तो आपका खुद का अकाउंट वहाँ पर लगता है, तो आप वहाँ पर आपका खुद का अकाउंट दीजिए और अकाउंट बनाइए और वहाँ पर आपका खुद का अकाउंट अपडेट कीजिए, नहीं तो आपको पेमेंट नहीं मिलेगा। तो आप समझ गए होंगे कि जिन जिन लोगों ने पेरेंट्स का या फिर अपने गार्जियंस का दिया है अकाउंट, तो उनका ऐसा ही अकाउंट वैलिडेशन स्टेटस यहाँ पर एनए शो कर रहा है, यानी अब तक उनका स्टार्ट ही नहीं हुआ है अकाउंट वैलिडेशन। जल्दी से जल्दी अपना अकाउंट जो वैलिडेशन है वो अपना खुद का अकाउंट वहाँ पर अपडेट कीजिए। आपको मैसेज मिल गया होगा, सबको एनएसपी मैसेज के थ्रू अपडेट कर रहा है, तो आपको भी अपडेट किया होगा। तो आप सबसे पहले वहाँ पर अपना अकाउंट डिटेल्स जो है वो अपनी खुद की वहाँ पर अकाउंट डिटेल्स डालिए और बढ़ते हैं यहाँ पर दूसरी अपडेट की तरफ। तो दूसरे अपडेट है स्कॉलरशिप अमाउंट क्रेडिट फेल, यहाँ पर और रिजेक्शन यहाँ पर हो रहा है। तो यहाँ पर पीएफएमएस की तरफ से स्कॉलरशिप जो है वो क्रेडिट फेल हो रही है, नहीं, नहीं तो फिर रिजेक्ट हो रहा है, नहीं तो फिर ब्लॉक एंड फ्रेज हो रहा है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको आपका अकाउंट को अपडेट करना है। आपके अकाउंट में कुछ मिस्टेक होंगी तो आपको जाकर अपने अकाउंट में देखना है कि वो बंद तो नहीं होगा है, अगर बंद हो गया होगा तो आपका जो भी स्कॉलरशिप का अमाउंट होगा वो फेल हो जाएगा और डबल से एनएसपी के पास, एनएसपी के पीएफएमएस में डबल से चला जाएगा। तो आपको सबसे पहले आपके अकाउंट में देखना है कि अकाउंट चालू है या फिर बंद है इसमें, तो आपको एनएसपी अपडेट कर देगा मैसेज के थ्रू, आपको अपडेट किया होगा तो आपका जल्दी से जल्दी अपने अकाउंट्स को अपडेट कीजिए, या फिर आपके अकाउंट्स बंद होगा तो उसको चालू करा के जल्दी से जल्दी लीजिए, नहीं तो फिर आपका अकाउंट माइनर होगा तो उसको भी मेजर में कन्वर्ट करके लीजिए। और यहाँ पर हम बात करते हैं तीसरी प्रॉब्लम के बारे में। तीसरी प्रॉब्लम आप देख सकते हैं यहाँ पर अकाउंट वैलिडेशन स्टेटस यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब ये हुआ कि अकाउंट वैलिडेशन तो आपका स्टार्ट हो गया है, लेकिन ज़रा थोड़ा सा पेंडिंग है। तो आप इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपका अकाउंट वैलिडेशन अगर पहले इसकी तरह अगर एन ए दिखा रहा था, एन एन ए दिखाएगा तो आपको सबसे पहले आपके अकाउंट में जाके देखने का है कि आपने स्कॉलरशिप में कौन सा अकाउंट दिया है। अगर मदर या फादर या गार्जियंस का अकाउंट दिया होगा तो आपका अकाउंट अब तक स्टार्ट ही नहीं होगा, अकाउंट का प्रोसेस जो भी है वो। और अगर आपने अपना खुद का इस दिया होगा तो यहाँ पर आपके यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है अगर, तो यहाँ पर आपको समझ जाना है कि आपका स्टार्ट तो हो गया है लेकिन थोड़ा सा पेंडिंग में है। तो आपको यहाँ पर कुछ टेंशन नहीं लेना है, आपका पेमेंट आ जाएगा। तो ये थी N S P related queries, तो इसका हमने सॉल्यूशन भी बता दिया। अगर आपके पास और भी कोई क्वेरीज होंगी तो हमें हमारे कमेंट में ज़रूर बताइए। और आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिए।